साथियों नमस्कार। एक बहुत ही बेगैरत इंसान ने एक कमेंट किया मेरे पावर ऑफ एडवोकेट्स के वीडियो पर और उसने उस कमेंट के अंदर एक लिंक भेजी जिसमें अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में एक वकील साहब के साथ पुलिस ने बर्बरता की थी। निश्चय ही उस बर्बरता का हम लोग विरोध करते हैं और उस बर्बरता के लिए हमने जो भी स्टेप लेने थे वकीलों ने वो लिए और वहाँ पर हड़ताल भी की गई और जो दोषी पुलिसकर्मी थे उनके ख़िलाफ़ एफआईआर की मांग की गई और उनके अगेंस्ट एक्शन लेने की मांग की गई। इसमें सुमोटो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस भी लिया, बहुत कुछ उसमें हुआ और हो रहा है। अब देखना यह है कि आगे क्या होता है। लेकिन उस बेगैरत इंसान का जो कमेंट था वो ये था कि तुम अपनी लॉ की डिग्री और पढ़ाई भूल जाओगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो उस बेवकूफ़ को ये बात समझ में नहीं आई कि क्या वकील इंसान नहीं होते। भाई आप किसी भी इंसान के साथ कहीं भी मारपीट कर सकते हैं, जहां आपका समूह ज़्यादा हो जाएगा, आपकी सोच के लोगों का समूह ज़्यादा हो जाएगा, आप किसी को भी मार पीट सकते हैं। तो इसमें क्या वकील के पावर कम हो जाते हैं क्या, या लॉ की पढ़ाई भूल जाता है क्या वो? जब इनको ये पुलिस वाले दंडित किए जाएंगे और इनके ख़िलाफ़ चार्जशीट फाइल होगी, पुलिस अगेंस्ट पुलिस चलेगा सारा मामला, तब उनको समझ में आएगा कि कानून हाथ में लेने का क्या अंजाम होता है या किसी वकील के साथ में बर्बरता बिना किसी कारण के करने का क्या अंजाम होता है। और वो मैंने वहाँ पर फ़ोन करके भी पता किया था कि आखिर उन वकील साहब के साथ में ऐसा क्यों किया गया। तो मैंने सबसे पहला सवाल मेरा यही था, वहाँ के एक वकील साहब का फ़ोन नंबर था मेरे पास, मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे यही बताया। मैंने कहा भाई हमारा जो वकील भाई है वो किसी अपराध में संलिप्त तो नहीं था जिसकी वजह से ये बर्बरता की गई हो, वो कोई आतंकवादी तो नहीं है? तो उन्होंने कहा नहीं साहब, वो तो एक सिविल मैटर था जिसमें सामने वाली पार्टी ने पुलिस को कुछ पैसा खिला दिया, जिसकी वजह से पुलिस वालों ने उनके साथ मारपीट की सिर्फ पैसे की दम पर, और मकान को फोर्सफुली खाली कराने का उन्होंने एक ठेका टाइप का ले लिया था। तो निश्चय ही उसमें पुलिस वाले सभी दोषी हैं और सभी को जो भी दंड दिया जाएगा न्यायपालिका के द्वारा वो मंजूर होगा हम सभी को। तो वो तो एक अलग बात हुई, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि इस तरह के बेगैरत इंसानों से बचने की ज़रूरत है जिनमें गैरत नाम की कोई चीज़ है नहीं और जो कुछ भी किसी बात का कोई भी मतलब निकाल लेते हैं। तो दोस्तों पुलिस वाले नहीं पिटते क्या? मैंने पुलिस वालों की पिटाई होते हुए देखा है, आर्मी वालों ने बहुत ज़बरदस्त मारा है। तो उसमें तो कोई बात नहीं है, इंसान है यार, कोई भी चार आदमी घेर करके उसको मारेंगे तो वो पिट जाएगा बेचारा, और इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं कर सकता क्योंकि वो कोई हथियारबंद आदमी तो है नहीं कि उसके पास हथियार हो। तो ये सब चीज़ें रहती हैं तो इसके लिए कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारा कोई पावर कम हो गया। एक बात बताइए, अगर वकील भी है और अपराध करेगा तो उसको अपराधी की भांति सज़ा दी जाएगी, पुलिस वाला है तो उसको भी अपराधी की भांति सज़ा दी जाएगी। क्या पुलिस वाले को कत्ल करने का लाइसेंस मिल जाता है क्या? या पुलिस वाले को मारने का लाइसेंस मिल जाता है, पीटने का लाइसेंस मिल जाता है? नहीं, ऐसा नहीं है। लोग एक्चुअल में इनके अगेंस्ट में कोई कार्रवाई कर नहीं पाते हैं। उसका कारण ये रहता है कि जो संविधान में पुलिस को एक डंडा दिया गया है, वो डंडा और दूसरे किसी भी एजेंसी को नहीं दिया गया है। न्यायपालिका के पास भी डंडा नहीं है भाई, दंड दे सकते हैं वो, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए पुलिस का साथ होना चाहिए होगा। तो इसलिए जो भी गलत करेगा वो भुगतेगा, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।